जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India.
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
और आज बात देश की आधी आबादी को सेना में मिले पूरी बराबरी की। सर्वोच्च न्यायालय ने सोमवार को सेना में महिला अधिकारियों को स्थायी कमीशन देने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार को कड़ी फटकार लगाते हुए कहा कि सामाजिक और मानसिक कारण बताकर महिलाओं को इस अवसर से वंचित करना न केवल भेदभावपूर्ण है बल्कि अस्वीकार्य भी है। अदालत के अनुसार सरकार के महिलाओं को कमांड न देने को लेकर दिए गए तर्क अतार्किक है और समानता के अधिकार का उल्लंघन करते हैं। शीर्ष अदालत ने दिल्ली उच्च न्यायालय के आदेश को बरकरार रखते हुए कहा कि महिलाओं को सेना के 10 विभागों में स्थायी कमीशन दिया जाएगा। हालांकि अदालत के फैसले के बावजूद युद्ध क्षेत्र में महिला अधिकारियों को तैनाती नहीं मिलेगी। न्यायालय के अनुसार सभी नागरिकों को अवसर की समानता और लैंगिक न्याय सेना में महिलाओं की भागीदारी का मार्गदर्शन करेगा। न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस अजय रस्तोगी की पीठ ने कहा कि सेना में महिला अधिकारियों की नियुक्ति एक विकासवादी प्रक्रिया है। केंद्र के महिलाओं की शारीरिक विशेषताओं पर विचारों को अदालत ने खारिज करते हुए केंद्र को अपने नजरिए और मानसिकता में बदलाव लाने की हिदायत भी दी है। अदालत ने कहा कि सशस्त्र बलों में लिंग आधारित भेदभाव खत्म करने के लिए सरकार की ओर से मानसिकता में बदलाव अत्यंत जरूरी है। अदालत के इस फैसले के बाद महिलाओं को युद्ध क्षेत्र छोड़कर बाकी सभी स्थानों पर तैनाती मिलने का रास्ता अब साफ हो गया है और इस आदेश के बाद महिला अधिकारी भी सेना में कमांड पोस्ट पर नियुक्ति के लिए पात्र होंगी और साथ ही अब महिलाएं सेवानिवृत्ति होने तक अपनी सेवाएं भी दे सकेगी। इस फैसले का लाभ उन महिलाओं को भी होगा जो 14 साल से अपनी सेवाएं दे चुकी है। अब उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार को आदेश दिया है कि सेना में स्थायी कमीशन का चुनाव करने वाली सभी महिला अधिकारियों को 3 महीने के भीतर ही स्थायी कमीशन दे दिया जाए। उच्चतम न्यायालय की वकील और भाजपा नेता मीनाक्षी लेखी के अनुसार अदालत का यह शानदार फैसला है। सरकार की राजनीति इच्छा शक्ति को लागू किया गया है। अब अदालत ने इसे लागू कर दिया है और अब अधिकारियों को फटकार लगाई है जो इसे लागू नहीं कर रहे थे। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।